omshanti. सोलह अप्रैल के ईश्वर में आपका स्वागत है। परमात्मा आज के वरदान में कहते हैं कि बीती को श्रेष्ठ विधि से बीती कर यादगार स्वरूप बनाने वाले पास विद ऑनर भव। पास्ट इज पास्ट तो होना ही है। समय और दृश्य सब पास हो जाएंगे, लेकिन पास विद ऑनर बनकर हर संकल्प व समय को पास करो। अर्थात बीती को ऐसे श्रेष्ठ विधि से बीती करो जो बीती को स्मृति में लाते ही वाह वाह के बोल दिल से निकले। कि हमने जो भी बातें हमने जो पास्ट में महसूस करी हैं, एक्सपीरियंस करी हैं, उन सब बातों में से कुछ ना कुछ हमें निचोड़ मिल रहा है, कुछ सीखने के लिए मिल रहा है, और उसमें हमें कोई भी गिल्ट या कोई भी हमें किसी प्रकार की नेगेटिविटी या बुराई ना दिखाई दे अपने बारे में। हम सीख रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, अपने आप को चेंज करते जा रहे हैं। तो पास्ट इज पास्ट, पास्ट से हमने सीखा, पास्ट में गलतियां हुई हैं, जो कुछ हुआ है उसको सुधारते जाओ, अपने संस्कारों को अब जाकर के परिवर्तन करते जाओ, लेकिन पास्ट में ना अटक जाओ। तो परमात्मा कहते हैं कि जो बीती को स्मृति में लाते ही वाह वाह के बोल दिल से निकले। अरे वाह ये चीज़ सीखी, अरे वाह ये बातें नहीं है, अरे वाह ये चेंज कर लूँ तो मज़ा आ जाए। अन्य आत्माएं आपकी बीती हुई स्टोरी से पाठ पढ़ें कि हमने जो भी एक्सपीरियंस किया, कुछ भी हमने गलती करी उसको हमने इम्प्रूव किया, कुछ अच्छा किया उसको और इम्प्रूव किया, उससे और आत्माएं स्टोरी से पाठ पढ़ें। आपकी बीती यादगार स्वरूप बन जाए तो कीर्तन अर्थात कीर्ति गाते रहेंगे। तो आत्माओं को एक यादगार जैसा महसूस हो ये, तब जा कर के कीर्तन स्वरूप कीर्तन गाते रहेंगे वो, और हम यादगार स्वरूप बन जाएंगे। omshanti.